हेलो civil engineers, मैं Nishant Goswami, director Reinforce group, एक बार फिर से आप सभी civil engineers का Reinforce के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे हार्दिक स्वागत करता हूँ। इंजीनियर्स, जैसे कि हमने लास्ट सेशन में देखा था Rate Analysis क्या होता है, Rate Analysis क्यों इंपॉर्टेंट होता है एक सिविल इंजीनियर के लिए, कब कब हमें Rate Analysis करने की ज़रूरत पड़ती है। तो जैसे कि हमने लास्ट सेशन में बताया था कि हम लोग Rate Analysis का एक सीरीज तैयार कर रहेंगे और वो सीरीज के क्रम में आज की जो सेशन होगी, आज का सेशन हमारा Earthwork excavation का Rate Analysis करेंगे। बहुत सारे कमेंट भी आए आप सभी इंजीनियर्स का, किसी ने बोला Excavation का कीजिए, किसी ने बोला पीसीसी का स्टार्ट कीजिए। तो हमने एक सिस्टमेटिक वे में हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। आशा करता हूं आप सभी लोगों को ये सीरीज अच्छे से समझ में आएगा और उम्मीद करता हूं कि अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा हमारे चैनल को, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। जब तक आप बेल आइकन प्रेस नहीं कीजिएगा तब तक आपके पास इंफॉर्मेशन नहीं जाएगा, नोटिफिकेशन नहीं जाएगा कि हमने कब कौन सा वीडियो अपलोड किया है। और अपने दोस्तों के साथ, अपने फेलो civil engineers के साथ शेयर भी करना ना भूलें, ताकि आपके शेयर करने से आप सभी एक civil engineers की कम्युनिटी में हेल्प सपोर्ट के तौर पे सभी के पास एक अवेयरनेस जाएगा, सभी के पास एक मैसेज जाएगा, इंफॉर्मेशन मैसेज जाएगा, नोटिफिकेशन जाएगा। तो आप सभी लोग अपने आप में एक दूसरे का सपोर्ट कर सकते हैं। तो जरूर ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी जरूर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज का सेशन हम लोग देखेंगे कि earthwork excavation का Rate Analysis कॉन्ट्रैक्टर क्या करता है, कैसे करता है, क्यों करता है और किस तरीका से करता है। ये सारे चीज़ों को हम लोग डिटेल में देखेंगे एक्सेल सीट पे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक एग्जांपल के तौर पे मैं एक प्रोजेक्ट का BOQ के थ्रू मैं Rate Analysis स्टार्ट करें। तो क्लाइंट के तरफ से हमें पता है, क्लाइंट के तरफ से BOQ आता है और क्लाइंट की तरफ से जो BOQ आता है उसमें क्या होता है, item description, unit, quantity, rate और अमाउंट। तो जो रेट रहता है क्लाइंट के BOQ में उसको क्लाइंट का रेट कहते हैं, और जो हमें कोट करना होता है टेंडर के समय, तो हम लोग जब रेट कोट करते हैं तो हमारा जो रेट कहलाता है Contractor Rate. तो हमें उसी टाइम Contractor Rate Analysis को करना पड़ता है। एक तो टेंडर कोटेशन करने के टाइम Rate Analysis करना पड़ेगा, और एक जब आप बिल बनाने बैठेंगे तो वहां पे भी जब रेट पुट करना होता है तो वहां पे भी आपको Rate Analysis करना पड़ता है। तो स्टार्ट करते हैं। शेयर करता हूं मैं स्क्रीन, और स्क्रीन शेयर करूंगा और यहाँ पे ही हम लोग डिटेल में देखेंगे कि एक BOQ से एक आइटम हम लोग Earthwork excavation उठाएंगे और वहां से हम लोग एज ए कॉन्ट्रैक्टर हम लोग Rate Analysis कैसे करेंगे। तो शेयर करता हूँ स्क्रीन।
तो सबसे पहले आप देखेंगे हमारा ये स्क्रीन पे आप देख रहे हैं कि एक प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट है, इसमें कई सारे आइटम्स हैं और क्वांटिटी है, यूनिट्स है, रेट्स है और अमाउंट है। तो ये जो आप आइटम देख रहे हैं, earthwork in excavation by mechanically means manually means over areas 30 centimetre in depth, तो ये आइटम डिस्क्रिप्शंस का क्वांटिटी गवर्नमेंट के तरफ से 1000 क्यूबिक मीटर है और गवर्नमेंट के तरफ से जो रेट है वो 181.85 रुपीज़ पर क्यूबिक मीटर है। मतलब अगर गवर्नमेंट के थ्रू अगर Excavation गवर्नमेंट अगर अपने मायने में करा रहा है बेंचमार्क के तौर पे, तो उसके तरफ से अगर हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर लगता है और 1000 क्यूबिक मीटर सॉइल का Excavation होता है तो पर क्यूबिक मीटर उसका जो रेट निकल के आ रहा है 181.85 रुपीज़ आ रहा है। अब बात है कि ये गवर्नमेंट जो है ये 181.85 रुपीज़ पर क्यूबिक मीटर जो लिया है वो कैसे लिया है, तो गवर्नमेंट को भी Rate Analysis फॉलो करना होता है। तो गवर्नमेंट का Rate Analysis बुक होता है, Analysis of Rate बोलता है उसको, वो AOR को अपन रिफर करता है। तो ये जो आप देख रहे हैं आइटम्स यहाँ पे 2.6.1 जो आप देख रहे हैं, आ, यहाँ पे आप देखेंगे 2.6.1, तो ये आपका जो क्लॉज नंबर है इसको हम लोग DAR नंबर भी बोलते हैं। तो DAR क्या होता है, it's a analysis of rate for client, rate book होता है। इसमें पूरा डिटेल में बताया जाता है कि 181.85 रुपीज़ जो आया है रुपीज़ पर क्यूबिक मीटर, वो कैसे लिया आया है, तो कैसे आया है। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं AOR में, देखेंगे कि ये आइटम आपका है या नहीं है। तो AOR हम लोग ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले AOR में हम लोग चलते हैं। Then ये आपका जो है आप देख सकते हैं, ये मैंने जो ओपन किया है ये सेंट्रल पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट का Analysis of Rate for Delhi है, वॉल्यूम 1 2019। तो इसी को फॉलो करते हुए वो अपना BOQ में रेट डाला है। तो इसमें सबसे पहले हम लोग जानते हैं जो क्लॉज नंबर था हमारा 2.6.1, तो यही क्लॉज नंबर था 2.6.1 और सेम डिस्क्रिप्शन आपको उस BOQ में भी मिलेगा। एग्जैक्टली यही सेम डिस्क्रिप्शन एक बार फिर से मैं आपको दिखाना चाहूँ, earthwork excavation by mechanically means hydraulic excavator, यही सेम डिस्क्रिप्शन आपका BOQ में भी दिया है। और जो रेट था BOQ में आप देखिए यहाँ पे रेट है 181.85, यही रेट दिया है BOQ में। तो ये अब कैसे आया है उसको मैं आपको डिस्क्राइब करूंगा कि पॉइंट एट फाइव कैसे आया है, गवर्नमेंट कैसे लिया है, तो ये पूरा इसका ब्यौरा है। यहाँ पे पूरा Analysis of Rate किया गया है। इसको मैं एक्सेल पे समझाता हूँ कि कैसे हम लोग को करना है, कैसे गवर्नमेंट ने अपना एनालिसिस किया है। तो सबसे पहले ये आप देख सकते हैं स्क्रीन पे कि हमारा क्लाइंट जो है आ, वो BOQ का एक सैंपल मतलब मैंने एक डिस्क्रिप्शन ले लिया है और इस डिस्क्रिप्शन में आप देखिए क्या बोल रहा है। पहले इस डिस्क्रिप्शन को समझेंगे डिटेल में। अर्थवर्क इन Excavation दिया है, earthwork in excavation by mechanically means hydraulic excavator, मतलब हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर के थ्रू आपको Excavation कराना है और मैनुअली मीन्स मतलब वहाँ पे लेबर का भी इन्वॉल्वमेंट होगा। और exceeding 30 centimetre 1.5 metre in width as well as 10 square metre on plan, ये आपका I S को 12,000 पार्ट uh, जो वॉल्यूम earthwork excavation का मेजरमेंट डिडक्शन है वहाँ का ये एक लाइन है। सरफेस एक्सकेवेशंस कई तरह के एक्सकेवेशंस होते हैं, हम लोग एक सीरीज भी तैयार करेंगे कि एक्सकेवेशंस कई तरह के होते हैं, उसमें आपको डिटेल में बताया जाएगा कि क्या है। अभी आप आइटम डिस्क्रिप्शन समझिए कि आइटम में क्या बोल रहा है। हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर के थ्रू आपको सॉइल को एक्सकेवेट करना है और यहाँ पे आप गौर करेंगे दिया है कि डिस्पोजल ऑफ एक्सकेवेटेड अर्थ, जो आपका जो मिट्टी निकलेगा वो lead up to 50 metre and lift up to 1.5 metre. इसका मतलब ये हुआ जो भी आपका यहाँ पे सॉइल निकलेगा नीचे से Excavation करके जो भी सॉइल आपका निकलेगा उसको यहाँ से लेके पूरा डिस्टेंस, तो वो डिस्टेंस आपको 50 मीटर तक डिस्पोज करना है। मतलब जो आप 50 मीटर तक आपके लेंथ पे डिस्पोज करना है और कितना हाइट तक उसको डिस्पोजल करना है, डंप करना है, कितना हाइट होना चाहिए, तो हाइट भी बता रहा है कि यहाँ से यहाँ तक का जो हाइट होगा वो 1.5 मीटर तक रखना है, 1.5 मीटर तक। मतलब सॉइल आप भी जो भी आपका लेंथ ब्रेथ डेप्थ करके आपने जो भी आप जेसीबी के थ्रू आप Excavation करोगे वो जो आपका अर्थवर्क मटेरियल निकलेगा उसको डिस्पोजल करोगे 50 मीटर लीड पे और 1.5 मीटर आप लिफ्ट करोगे हाइट पे, मतलब उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए और लेंथ भी इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो ये आपका डिस्पोजल का भी एक नॉर्म्स बता रहा है कि आपको डिस्पोजल भी जो करना है ना एक स्टैंडर्ड नॉर्म्स को फॉलो करते हुए करना है, तो वो चीज़ है, ठीक है। दूसरा आप देखेंगे यहाँ पे ऑल काइंड्स ऑफ सॉइल, मतलब जितने उस जितने तरह के सॉइल होंगे उसके लिए ये लागू होता है ये डिस्क्रिप्शंस। अब डिस्क्रिप्शन में देखिए गवर्नमेंट के डिस्क्रिप्शन में क्या है, एक और चीज़ आप समझेंगे यहाँ पे पूरा क्वांटिटी क्या दे रहा है, यहाँ पे क्वांटिटी क्या बता रहा है, हजार क्यूबिक मीटर, यूनिट है क्यूबिक मीटर और रेट है गवर्नमेंट की तरफ से 181.85। इसी का हम लोग डिटेल देखेंगे कैसे आया है ये 181.85, जो कि क्लाइंट अपना Analysis of Rate को फॉलो करते हुए लाया। अमाउंट मतलब रेट मल्टीप्लाई बाय क्वांटिटी, मतलब 181.85 को मल्टीप्लाई करोगे हजार से तो one lakhs eighty one eight thousand, eighty one thousand eight hundred fifty rupees आपका आएगा। तो चलते हैं Analysis of Rate को समझते हैं, क्लाइंट का Analysis of Rate कैसे हुआ है, तो ये समझते हैं कैसे लिया गया है। तो यहाँ पे आप, आ, आप जाओगे, यहाँ पे आप देखोगे गवर्नमेंट के, आ, जो AOR है इसमें दिया हुआ है detail of cost for 10 cubic metre, मतलब 10 क्यूबिक मीटर का आपका यहाँ पे पूरा एनालिसिस किया गया है। कह रहा है इस, इस, इस क्लॉज के अनुसार average output of hydraulic excavator per hour is 30 cubic metre, मतलब 30 क्यूबिक मीटर जो है एक घंटे में हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर एक्सकेवेट कर रहा है, मतलब सॉइल को निकाल रहा है। मतलब एक घंटे में सॉइल कितना निकल रहा है, अर्थवर्क मटेरियल कितना निकल रहा है, 30 क्यूबिक मीटर। ठीक है, अब समझेंगे यहाँ पे मशीनरीज इन्वॉल्वमेंट, लेबर इन्वॉल्वमेंट, ये सब सब समझने से पहले आप अब समझेंगे कि अगर ये 30 क्यूबिक मीटर एक घंटे में निकाल रहा है तो 8 घंटे में कितना निकलेगा। 8 घंटे इंडिया में स्टैंडर्ड 1 डे स्टैंडर्ड माना जाता है, वर्किंग स्टैंडर्ड आवर्स 8 घंटा होता है। तो अगर 8 घंटा में अगर यही hydro, hydraulic excavator standard norms को फॉलो करते हुए अगर एक्सकेवेट कर रहा है तो कितना होगा, था 13 इंटू एट मतलब 240 क्यूबिक मीटर आपका निकालेगा, सॉइल आपका एक्सकेवेट करेगा। मतलब 1 डे में जो कि 8 आवर्स है 240 क्यूबिक मीटर आपका निकाल रहा है। तो जो आपके Analysis of Rate है इसमें दिया गया है कि एक हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर जो है, हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर जो है आप कह रहा है कि एक क्यूबिक मीटर अगर Excavation करता है तो कितना टाइम ले रहा है, तो 0.041 डे ले रहा है। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये दिया हुआ है आपके Analysis of Rate में, आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे दिया गया है।
zero point zero four one और ये cost for ten cubic metre. यहाँ पे मैं थोड़ा सा करेक्ट करूँगा, ये जो आपका था hydraulic excavator, hydraulic excavator for ten cubic metre कितना टाइम ले रहा है, तो टाइम ले रहा है zero point zero four one day. अब यही चीज मैं बताऊंगा आप सभी लोगों को कि हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर अगर सॉइल दस क्यूबिक मीटर अगर एक्सकेवेट कर रहा है तो कितना टाइम लग रहा है, zero point zero four one day. ये आपका DAR में दिया हुआ है। तो ये कैसे आया वो देखते हैं हम लोग, इस साइड देखते हैं, यहाँ पे देखते हैं, इस साइड देखिए, जैसे कि एक दिन में जो कि हमारा एट आवर्स होता है वर्किंग, टू फोर्टी क्यूबिक मीटर निकल रहा है तीस, क्योंकि अभी जस्ट मैंने बताया आप सभी लोगों को कि दस क्यूबिक, तीस क्यूबिक मीटर प्रति घंटा निकाल रहा है, तो आठ घंटे में कितना था, दो सौ चालीस क्यूबिक मीटर निकलेगा। तो अब हमें निकालना है कि अगर एक क्यूबिक मीटर हमारा Excavation करना है बाई हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर तो कितना टाइम लगेगा। तो ये निकालने के लिए अब हम लोग को फॉलो करना है। तो आप देखिए आठ घंटा में two forty cubic metre eight hours में, जो कि एक दिन माना जाता है, वन डे, तो एट डिवाइड बाई टू फोर्टी, तो ये क्यूबिक मीटर इधर रह जाएगा, तो ये आ जाएगा आपका zero point zero zero four one day for one cubic metre. तो एक क्यूबिक मीटर में zero point zero zero four one day है, तो हमें दस क्यूबिक मीटर में कितना होगा, तो दस क्यूबिक मीटर के लिए हमारा क्या होगा, zero point zero four one, दस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा ये चीज आपका यहीं से आता है कि for ten cubic metre. Ten cubic metre को करने में कितना टाइम लग रहा है, zero point zero four one day लग रहा है, और एक क्यूबिक मीटर करने में zero point zero zero four one day लग रहा है। तो यहीं से coefficient आपका जो एक क्लाइंट है आपका AOR में ये जो 0.041 डे है यहीं से आया हुआ है। तो ये समझ गए हम लोग कि कहाँ से coefficient बना था। तो coefficient कैसे बनाया गया तो उसका भी कैलकुलेशन हम लोग देख लिए। अब चलते हैं हम लोग अपने एक्सेल सीट पे, एग्जैक्टली Rate Analysis गवर्नमेंट ने कैसे किया है। तो हमें पता है कि हमारा सबसे पहले Rate Analysis करने से पहले आप एक चीज़ जान लीजिए कि किसी भी आइटम्स का, कोई भी आइटम जैसे Excavation है, पीसीसी है, कंक्रीट वर्क है, ब्रिक वर्क है, प्लास्टरिंग है, शटरिंग है, आरसीसी वर्क है, फिनिशिंग वर्क्स है, या जो भी आइटम्स या एक्टिविटीज़ है या डिस्क्रिप्शन, उन सारे में material, man power, machinery, carriage charge, water and electricity charge, contractor profit और टैक्स का कंसिडरेशन करना होता है, कैलकुलेशन करना होता है। इन सब का कैलकुलेशंस करके यूनिट वाइज रेट निकाला जाता है, जो कि rupees per cubic metre, rupees per square metre, rupees per square feet या रुपीज़ पर सीएफटी या रुपीज़ पर टन, जैसा जो एक्टिविटी का यूनिट वाइज रहेगा वैसा हम लोग निकालेंगे। तो हम आज के सेशन में हम लोग कर रहे हैं earthwork excavation का Rate Analysis. तो Excavation में जनरली हमारा मटेरियल के तौर पे मटेरियल कुछ लगता नहीं है, हाँ वाटर कंजप्शन थोड़ा सा लगेगा, उसको डंपिंग वम्पिंग करने के टाइम वाटर कंजप्शन थोड़ा सा लगेगा। तो Excavation में man power, machineries, carriage charge, water electricity charge और कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट टैक्स, यही सारा चीज़ का हम लोग डिटेल देखेंगे अभी एक्सेल सीट पे। तो हम लोग अभी जो Analysis of Rate कर रहे हैं, मतलब जो अभी Rate Analysis कर रहे हैं वो गवर्नमेंट का हम लोग देख रहे हैं। और गवर्नमेंट किसको फॉलो कर रहा है, AOR CPWD 2019 को फॉलो कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए average output of hydraulic excavator per hour 30 cubic metre, ये मैं ऑलरेडी बता दिया हूँ। डिटेल फॉर 10 क्यूबिक मीटर ये कैसे आया ये भी मैंने अभी कैलकुलेशंस बताया कि hydraulic excavator with driver and fuel अगर 10 क्यूबिक मीटर Excavation कर रहा है तो कितना डे लगेगा, तो 0.041 डे लग रहा है। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये AOR में दिया हुआ है। AOR में कैसे आया ये मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। और गवर्नमेंट का जो रेट है, जो गवर्नमेंट का स्टैंडर्ड रेट है वो 7000 है, यहाँ पे देख सकते हैं 7000 है, ये आपका 7000 है। 7000 मतलब पर 10 क्यूबिक मीटर का, 10 क्यूबिक मीटर का आपका आ, कितना टाइम लग रहा है, तो 0.041 डे। तो पर डे, अगर पर डे हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर एक दिन चलता है तो एक दिन का जो चार्ज है गवर्नमेंट के हिसाब से वो 7000 रुपये लगेगा हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर अगर एक दिन 8 घंटा पूरा काम करता है तो। तो इसका कॉस्ट कैसे निकालेंगे, रेट जो है उसको मल्टीप्लाई करेंगे क्वांटिटी से, और क्वांटिटी है 10 क्यूबिक मीटर में हमारा कितना टाइम लग रहा है, तो 0.041 लग रहा है। इससे मल्टीप्लाई कर दिया तो 287 रुपीज़ आपका ये निकल के क्या आया, 287 रुपीज़ आपका ये निकल के आया कि अगर हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर 10 क्यूबिक मीटर अगर आपका Excavation कर रहा है तो 0.041 टाइम लग रहा है। तो ये 10 क्यूबिक मीटर अगर हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर इन्वॉल्व हो रहा है तो उसका कॉस्टिंग है दो सौ सतासी रुपये दस क्यूबिक मीटर के लिए। और लोडर मतलब अब जब हम लोग Excavation कर लेंगे तो लोडर पे हम लोग लोड करेंगे डंपिंग करने के लिए। अब वो लोडर का रनिंग चार्जेस क्या है, तो पर डे, पूरा पर डे मतलब आठ घंटे का लोडर का चार्ज गवर्नमेंट के अनुसार पाँच हज़ार रुपये स्टैंडर्ड रेट है। और उसका भी जो टाइम लग रहा है, मतलब दस क्यूबिक मीटर को करने में उस लोडर का भी जो coefficient है स्टैंडर्ड, वो zero point zero four one day दस क्यूबिक मीटर को करने के लिए इतना डे लग रहा है, zero point zero four one day. तो इसमें भी सेम वही करेंगे, करना क्या है, इक्वल टू रेट जो है मल्टीप्लाई बाय आपका स्टैंडर्ड coefficient, मतलब zero point zero four one day दस क्यूबिक मीटर के लिए। तो जो अभी हम लोग Rate analysis कर रहे हैं ये दस क्यूबिक मीटर के लिए कर रहे हैं। अब आते हैं, जैसे कि मैंने बताया कि कोई भी एक्टिविटी में मशीन इन्वॉल्व होगा, मैन पावर इन्वॉल्व होगा, तो मैन पावर पे आ गए। मैन पावर में यहाँ पे मेट और कूली, मतलब गवर्नमेंट कंसिडरेशन करता है, एक डिवाइड किया हुआ है, लेबर्स की कैटेगराइज किया हुआ है कि ये मेट होंगे ये कूली होंगे। तो जनरली मेट का थोड़ा सा वेजेस, थोड़ा सा रेट ज़्यादा होता है कूली के कंपेयर में। तो यहाँ पे अब ये समझिएगा ये क्या है, 0.32 डे क्या है, 1.2 डे क्या है। मतलब कह रहा है गवर्नमेंट कि अगर 410 क्यूबिक मीटर अगर Excavation होगा तो मेट कितना टाइम लेगा, मेट आपका टाइम ले रहा है 0.32 डे, मतलब ये 0.32 डे इसको लगेगा 10 क्यूबिक मीटर को Excavation करने में, मतलब उसका योगदान रहेगा। तो कितना मेट का टाइम कितना लग रहा है, 0.32। कूली कितना टाइम ले रहा है, उसका क्या मतलब कंट्रीब्यूशन है वो 10 क्यूबिक मीटर करने के लिए, तो 1.2 डे उसको टाइम लग रहा है। तो ये स्टैंडर्ड coefficient बनाया गया, इसके पीछे बहुत सारे आपका कैलकुलेशंस हुआ रहता है, हमें यहाँ पे coefficient समझना है। तो 0.32 डे लग रहा है 10 क्यूबिक मीटर अगर मेट काम Excavation में वो अपना कंट्रीब्यूशन दे रहा है Excavation करने में, तो उसको, उसको 0.32 डे लग रहा है, कूली को 1.2 डे ले रहा है। और रेट है गवर्नमेंट के हिसाब से, मेट का रेट है six point one, sorry, six one seven, मतलब छः सौ सत्रह रुपये, और कूली का रेट है पूरे दिन का अगर काम करता है पाँच सौ अंठावन। तो हमें करना क्या है, इसको यहाँ पे coefficient से मल्टीप्लाई कर देना है। तो सेम चीज यहाँ पे भी आपको करना है, फाइव फाइव एट को मल्टीप्लाई कर लिया वन पॉइंट टू से। अब ये हमारा टोटल पूरा मशीन का इन्वॉल्वमेंट कॉस्ट आ गया पर टेन क्यूबिक मीटर, लेबर का पर टेन क्यूबिक मीटर का आ गया कि अगर लेबर दस क्यूबिक मीटर काम कर रहा है उस लेबर के कैटेगरी में मेट दस क्यूबिक मीटर कर रहा है तो उसको कितना टाइम लग रहा है, तो जीरो पॉइंट थ्री टू डे लग रहा है उसको दस क्यूबिक मीटर करने में। कूली को कितना लग रहा है, वन पॉइंट टू डे लग रहा है उस Excavation को एग्जीक्यूट कराने में। तो छह सौ सत्रह स्टैंडर्ड रेट, पाँच सौ अंठावन कूली का रेट स्टैंडर्ड रेट, तो गवर्नमेंट के हिसाब से। अब आप देखो कि यहाँ पे हमारा ना टोटल अब कॉस्ट हमारा निकालना होगा, ये टोटल हमारा कितना आएगा, तो टोटल कॉस्ट निकालने के लिए अब आपको कैसे निकालेंगे, तो इसको आप ऐड ऑन करना होगा। ऐड ऑन कैसे करेंगे, यहाँ पे आप जाएंगे और ऑटो सम हम लोग को करना रहेगा, तो ऑटो सम कर लीजिए, तो ये आपका टोटल तेरह सौ उनसठ रुपये आपका आ गया। अब बोल रहा है कि जो तेरह सौ उनसठ रुपये आएगा according to AOR add one percent water charge. मैंने यहाँ पे कोड रखा है डब्लू, इसको डब्लू से डिनोट किया है कि टोटल जो आया मशीन और लेबर का वो तेरह सौ उनसठ रुपये पॉइंट जीरो फोर आया। अब इस पे एक परसेंट वाटर चार्ज ऐड कर देना है, तो एक परसेंट वाटर चार्ज कैसे ऐड होगा, तो इक्वल टू आपका थर्टी पॉइंट इंटू जीरो पॉइंट जीरो वन। अब देखिए यहाँ पे ऐड वन परसेंट वाटर चार्ज, ये जो आपका टोटल निकल के आया इस पे है, तो इसका टोटल आपका कितना होगा, तो इस पे आप एक परसेंट करेंगे तो थर्टीन पॉइंट फाइव नाइन आपका ये आएगा। कैलकुलेशंस आप करेंगे तो thirteen point, thirteen point five nine आएगा, मतलब आप यहाँ पे डिनोट कर सकते हैं थर्टीन पॉइंट फाइव नाइन, ठीक है। ये ऐड वन परसेंट वाटर चार्ज करने के बाद ये कितना आया थर्टीन पॉइंट फाइव नाइन। अब ये दोनों को आप ऐड कर लीजिए, दोनों को ऐड करने के बाद हमारा टोटल कितना आएगा थर्टीन, तेरह सौ बहत्तर रुपये दशमलव सिक्स पॉइंट थ्री, मतलब one thousand three hundred seventy two point six three आपको वाटर चार्ज ऐड करने के बाद आया। अब है कि जो भी आपका ये काम हो रहा है, अब इस पे जीएसटी भी लगेगा, ऑब्वियसली जीएसटी लगेगा हमारा, तो जीएसटी कितना लगेगा, तो जीएसटी का आप देखो यहाँ पे मैंने डिनोट किया कि ये जो निकल गया एक्स, तो इस पूरे टोटल अमाउंट पे चौदह परसेंट मतलब मल्टीप्लाइंग फैक्टर बना रखा है अकॉर्डिंग टू AOR zero point one four zero five, मतलब ये जो अमाउंट आया है आपका इसमें आपको zero point one four zero five से करने के बाद ये आपका जीएसटी आपका इतना आया एक सौ बानवे रुपये दशमलव एट फाइव। तो अब ये दोनों को भी ऐड करना है। अब ये दोनों को ऐड करने के बाद टोटल आपका कितना आ जा रहा है, one five six five point four eight. तो ये आपका ये आ गया, तो ठीक है। अब जीएसटी ऐड करने के बाद आपका ये आ गया। अब बोल रहा है कि आपको कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट, जैसे कि हमेशा मैंने बताया है कि हर एक्टिविटी के Rate analysis में कॉन्ट्रैक्टर का कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट भी ओवरहेड भी इंक्लूड रहता है। तो क्लाइंट भी करता है और कॉन्ट्रैक्टर भी करता है। तो क्लाइंट भी इंक्लूड किया है पंद्रह percent contractor profit on Y, मतलब इसका पंद्रह परसेंट, फिफ्टीन पंद्रह आपका एक हज़ार पाँच सौ पैंसठ दशमलव फोर एट पे पंद्रह परसेंट अब आपको यहाँ पे कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट भी आपको इंक्लूड होगा। तो अब कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट कैसे इंक्लूड होगा, one five six five point four eight multiply by zero point आपका पंद्रह परसेंट वन फाइव, तो ये आपका अब यहाँ पे आप two thirty four point eight two two, ये आपका कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट ऐड करने के बाद अब टोटल कितना आएगा, तो इसको अब ऐड कर लीजिए फिर से। तो अब आपका टोटल अमाउंट जो आ रहा है यहाँ पे one eight zero zero point three point three zero two, तो ये आपका टोटल अमाउंट जीएसटी ऐड करने के बाद आपका आ गया। ठीक है, जीएसटी ऐड करने के बाद आपका टोटल आ गया अठारह सौ पॉइंट थ्री जीरो टू। अब नेक्स्ट है एक परसेंट और ऐड करना है इस पे, तो एक परसेंट और ऐड करना होगा, दैट इज सेस टैक्स। तो सेस टैक्स क्या होता है इस पे मैं एक और सेशन बताऊंगा, सेस टैक्स और जीएसटी टैक्स पर डिटेल में, तो वो देखते हैं। तो सेस टैक्स में अब आपका एक परसेंट ऐड करना है, तो इसमें अब एक परसेंट ऐड करना है, तो सिंपल सा कुछ नहीं करना है आपका, one eight zero zero point three zero two point three zero two into zero point zero one, तो ये आपका अठारह रुपये टैक्स हमारा, मान लीजिए अठारह रुपये टैक्स हो गया। अब ये सबको प्लस कर लो, तो प्लस करके आपका जो आपका ये अमाउंट आ रहा है, टोटल आ रहा है one eight one eight point three zero two. ठीक है, तो ये आपका आया फॉर टेन क्यूबिक मीटर। अब दस क्यूबिक मीटर के लिए आया, अब दस क्यूबिक मीटर के लिए आया, अब एक क्यूबिक मीटर करने के लिए इसको डिवाइड कर देंगे दस से, तो आपका पॉइंट एट फाइव जो आया, ये आपका एक क्यूबिक मीटर का रेट आ गया। मतलब हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर और लेबर ये सारे इन्वॉल्व होंगे। एक क्यूबिक मीटर अगर earthwork excavation होगा तो उसका प्रति मीटर क्यूब का रेट जो होगा 181.85 रुपीज़ है। ये ऐसे आपका AOR में दिया है, मतलब क्लाइंट ऐसे करके अपने BOQ में रेट डाला है। अब मेन चीज है हमारा कि अब कॉन्ट्रैक्टर कैसे करेगा, क्योंकि ये तो था क्लाइंट का Rate Analysis, क्लाइंट ने कैसे किया वो, अब कॉन्ट्रैक्टर कैसे करेगा। तो कॉन्ट्रैक्टर भी, जब भी कॉन्ट्रैक्टर भी Rate Analysis करने बैठेगा तो BOQ को बेंचमार्क मानेगा और अपने जो गवर्नमेंट के तरफ से AOR रहता है उसको बेंचमार्क मानते हुए अपना कैलकुलेशन करता है। तो स्टार्ट करते हैं अब कॉन्ट्रैक्टर का Rate Analysis. तो कॉन्ट्रैक्टर का Rate Analysis आप देखिए, contractor rate analysis as per as AOR and market rate. यहाँ पे जो रेट था वो गवर्नमेंट का स्टैंडर्ड रेट था, मतलब गवर्नमेंट के द्वारा स्टैंडर्ड रेट। अब क्लाइंट का स्टैंडर्ड रेट है और कॉन्ट्रैक्टर का Market Rate हो सकता है दूसरा आ, कम में भी हो सकता है, वो मार्केट फेस वैल्यू पर डिपेंड करता है। तो सेम चीज़ है, सारा चीज़ सेम है, Rate Analysis करने का तरीका सेम है। तो यहाँ पे भी आप देखो स्टैंडर्ड आउटपुट वहीं लिया गया, hydraulic excavator with driver and fuel. आपका अगर 10 क्यूबिक मीटर काम होता है तो हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर अगर करता है 10 क्यूबिक मीटर तो उसको कितना टाइम लग रहा है, तो 0.041 डे लग रहा है 10 क्यूबिक मीटर करने के लिए। ये कैसे आया मैंने बता दिया है ऑलरेडी। लोडर का भी आपका क्या है कि 10 क्यूबिक मीटर में वो लोडर अपना 10 क्यूबिक मीटर लोड करके डंप कर रहा है तो उसको कितना टाइम लग रहा है, 0.041 डे लग रहा है, ठीक है। लेबर का क्या है तो 0.32 डे आपका coefficient बोलते हैं इसको, 0.32 डे इसको 10 क्यूबिक मीटर को करने में लग रहा है, कूली को 1.2 लग रहा है। ये लेबर का कैटेगरी है। हमारे कॉन्ट्रैक्टर या मेट कूली सब सेम ही होता है, लेकिन क्लाइंट एक तरह का कैटेगराइज किया हुआ है। अब Market Rate देखिए, यहाँ पे चौंसठ सौ रुपया आपका Market Rate किया गया कि चौंसठ सौ रुपये पर डे आपका हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर का चार्ज होगा, तो उसको मल्टीप्लाई करके ये 262 आया। लोडर का जो है वो 4000 है, तो इसको मल्टीप्लाई करके 164 आया। मेट का 500 रुपया रखा गया है, कॉन्ट्रैक्ट कूली का 400 रुपया वेज रखा गया है। वहीं आप गवर्नमेंट का देखो तो 617, 558 और 7000, 5000, तो थोड़ा सा कॉन्ट्रैक्टर कम में भी कर रहा है, मतलब अपना कोटेशन के लिए as per as market, as per as market rate अपना कर रहा है। तो ये सारा चीज़ आपका कैलकुलेशन हुआ, ये अमाउंट आया यहाँ पे, एक परसेंट वाटर चार्ज रखा, इस सब पे एक परसेंट वाटर चार्ज रखा। आ, ये सारा टोटल करने के बाद ये एक हज़ार छियासठ रुपये आया। एक हज़ार छियासठ रुपये पे एक परसेंट वाटर चार्ज किया तो दस रुपये पॉइंट सिक्स सिक्स आपका रुपीज़ ऐड होने के बाद total add percent water percent add होने के बाद आपका अमाउंट जो आ रहा है one zero seven seven point zero six ये आया। अब इस पर जीएसटी हम, हम कॉन्ट्रैक्टर हैं तो हमें भी जीएसटी ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि क्लाइंट अपने एनालिसिस में किया तो हम भी करेंगे। तो जीएसटी मल्टीप्लाइंग फैक्टर मतलब इस पे वन जीरो जीरो सेवन पे आपको मल्टीप्लाई किया यहाँ पे चौदह परसेंट तो जीरो पॉइंट वन फोर, तो ये मल्टीप्लाई करने के बाद जीएसटी का अमाउंट आ रहा है एक सौ इक्यावन रुपये दशमलव थ्री थ्री। अब ये करने के बाद अब टोटल किया तो टोटल आया बारह सौ अट्ठाईस रुपये। बारह सौ अट्ठाईस रुपये पे अब टोटल पंद्रह परसेंट और अपना कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट और ओवरहेड अपना रखा है। अब यहाँ पे पंद्रह परसेंट रखा है। अब कॉन्ट्रैक्टर कुछ भी अपने हिसाब से बीस परसेंट भी रख सकता है, तो हम as a being a contractor मैं पंद्रह परसेंट ही लिया हूँ। तो पंद्रह परसेंट लेने के बाद कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट अपना इसमें इंक्लूड कर रहा है वन एटी फोर इसमें अपना इंक्लूड करेगा, क्योंकि इसी से उसको कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट निकालना है। अब सेस टैक्स एक परसेंट ले रहा है, तो ये जो भी टोटल अमाउंट आया है यहाँ पे, तो ये टोटल आया चौदह सौ बारह रुपये। तो चौदह सौ बारह रुपये पे एक परसेंट सेस टैक्स भी लगेगा। सेस टैक्स मतलब होता है कि जो भी एक कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी हो रहा है उस पर एक परसेंट और टैक्स, तो चौदह दशमलव वन टू पे आपका चार्ज निकल के आ रहा है सेस वन परसेंट। अब ये सबको ऐड करके टोटल आ रहा है चौदह सौ रुपये छब्बीस रुपये, चौदह सौ छब्बीस रुपये आ रहा है। ये दस क्यूबिक मीटर के लिए है। अब एक क्यूबिक मीटर के लिए क्या होगा, तो डिवाइड बाई टेन कर दोगे तो एक सौ बयालीस रुपये पॉइंट सिक्स सेवन आया। तो ये चीज़ हमारा क्या निकल के आया यहाँ पे, क्लाइंट रेट फॉर Excavation. तो क्लाइंट का रेट है एक सौ इक्यासी पॉइंट एट फाइव और कॉन्ट्रैक्टर का rate for excavation tender quotation के लिए जो Rate Analysis किया है as per as market rate और AOR को बेंचमार्क मानते हुए, AOR को coefficient को बेंचमार्क मानते हुए, क्योंकि वो भी AOR को ही बेंचमार्क मान रहा है, उसी के थ्रू कर रहा है, तो उसका आ रहा है एक सौ बयालीस रुपये। तो ये जो हमारा यहाँ पे आपका जो है क्लाइंट का रेट, इसके अगेंस्ट में जब हम लोग रेट डालेंगे तो हम लोग डालेंगे वन फोर्टी, जो भी आपका नीचे हमारा आया है वन फोर्टी वन रुपीज़ जो भी आया। तो हमारा यहाँ पे आप देखेंगे कि हमारा यहाँ पे जो भी अमाउंट आया है तो वो इसके अगेंस्ट में हम लोग डाल देंगे। तो एक सौ बयालीस रुपये पॉइंट सिक्स सेवन हमारा ये Rate Analysis करने के बाद आया। ठीक है, अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज, जैसे कि मैं हमेशा बताया हूँ और आज भी बता रहा हूँ फिर से कि Rate Analysis करने से हम लोग सिर्फ बिल बनाने के समय Rate Analysis और टेंडर कोटेशन के समय Rate Analysis नहीं करते हैं, हमें मैन पावर भी निकाल सकते हैं, मशीनरीज भी निकाल सकते हैं कितना लगेगा, और टाइम भी निकाल सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि हमें Rate Analysis करना है हज़ार क्यूबिक मीटर के लिए, तो मैं बोलता हूँ कि हज़ार क्यूबिक मीटर के लिए Excavation करना है, तो मैं आपसे पूछूंगा कि कितना डेज लगेगा, टाइम कितना लगेगा। तो आउटपुट हमें पता है, earthwork excavation करना है हज़ार क्यूबिक मीटर, मतलब ये हमने ड्राइंग से क्वांटिटी निकाला कि हज़ार क्यूबिक मीटर हमें Excavation करना है, और रिसोर्स हमारा पता है, रिसोर्स हमें पता है कि हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर मेरे पास यहाँ पे देखो रिसोर्स यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो मैंने रिसोर्स का लिस्ट दे रखा है यहाँ पे। तो रिसोर्स जो है यहाँ पे, तो रिसोर्स हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर दो लग रहा है और लेबर्स हमारे यहाँ कॉन्ट्रैक्टर जो हमारे पास साइट पे अवेलेबल है दस है उस काम को करने के लिए, जिसमें मैंने मेट मान लिया चार और कूली का काम मान लिया छः। तो ये हमारे पास रिसोर्स अवेलेबल है और आउटपुट अवेलेबल है कि हज़ार क्यूबिक मीटर करना है। तो टाइम कितना लगेगा ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक प्लानिंग इंजीनियर अगर आप प्लानिंग फील्ड में जा रहे हैं तो Rate Analysis के थ्रू, Rate Analysis के थ्रू आप टाइम भी निकाल सकते हैं। तो देखिए टाइम कैसे निकालेंगे। तो यहाँ पे देखिए कैलकुलेशंस पे देखिए, तो सबसे पहले ये बॉक्स पे आप ध्यान देंगे, hydraulic excavator with driver, hydraulic excavator with driver and fuel quantity पर टेन क्यूबिक मीटर, मतलब दस क्यूबिक मीटर में उसका, इसको समझिए, मैं कैलकुलेशंस के थ्रू समझा रहा हूँ आपको ना, कैलकुलेशंस के थ्रू आपको समझाएंगे हम लोग इसको। तो अगर दस क्यूबिक मीटर हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर उसी AOR को फॉलो करते हुए zero point zero four one day ले रहा है, तो हमारा एक क्यूबिक मीटर के लिए क्या होगा, एक क्यूबिक मीटर के लिए हमको क्या है, जीरो पॉइंट ये जो है इस पे दस से डिवाइड कर देंगे तो zero point zero zero four one day लगेगा। सेम चीज हमने कर लिया, मतलब एक क्यूबिक मीटर में इतना दिन लग रहा है, दस क्यूबिक मीटर में इतना दिन लग रहा है तो एक क्यूबिक मीटर में ये डेज लगेगा। अब मैं बोल रहा हूं कि अगर हजार क्यूबिक मीटर मैं मान लेता हूं मेरे पास हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर एक है, लोडर एक है, मेट जो है एक है, कुली हमारा एक है, मतलब अभी स्टैंडर्ड मान लेते हैं कि मेरे पास ये सारे रिसोर्स एक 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 है, फॉर एग्जाम्पल एक एक मानता हूं, तो हमारे पास एक्सकेवेटर क्या है, एक है, तो हजार क्यूबिक मीटर को एक और एक क्यूबिक मीटर को करने में कितना दिन लग रहा है, ये लग रहा है, तो हजार क्यूबिक मीटर को करने में कितना लगेगा, तो फोर पॉइंट वन डेज। ऐसे ही मैं ये सबका निकाल लिया।
ये मैंने सबका निकाल लिया। अब हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर अगर मेरे पास एक है तो उसको हमार करना है, अगर एक हज़ार क्यूबिक मीटर मुझे एक ही मतलब एक एक्सकेवेटर से कर रहा है तो 4.1 डेज लग रहा है। हायर लोडर है, उस एक लोडर इन्वॉल्व कराए हुए हैं साइट पे तो उसको भी 4.1 डे लग रहा है। मेट को 32 दिन, कुली को 120 दिन। मतलब अब क्या करेंगे, इसका पूरा क्या करेंगे, एवरेज निकालेंगे, टोटल करके पहले ऑटो सम कर देंगे 160, अब एवरेज निकालेंगे, एवरेज डेज। तो एवरेज डेज क्या निकल के आएगा, 100 जो ये आया है डिवाइड बाई कितना हमारा रिसोर्स है, 1 2 3 4, 4 से हम लोग कर दिए, तो ये आपका नियर अराउंड 40 डेज आएगा आपका, 40 डेज आपका निकल के ऑन एवरेज लग रहा है कि उसको 40 डेज लग जाएगा करने में, अगर ये चार रिसोर्स यूज हो रहा है तो। लेकिन हमारे पास रिसोर्स अवेलेबल है, अगर एक एक्सकेवेटर और एक लोडर और एक मेट और एक कूली लगेगा तो उसको 40 दिन लग जाएगा ये काम को 1000 क्यूबिक मीटर के Excavation करने में। लेकिन जो मेरे पास एक्सकेवेटर अवेलेबल है साइट पे दो है और मेट मेरे पास चार है और कूली छः है, तो इस टाइप के Excavation को करने में इस रिसोर्स के साथ कितना टाइम लगेगा, तो बहुत ही सिंपल है। अब हम लोग क्या करेंगे कि ये जो 4.1 डेज है तो ये एक के लिए है, हमारे पास कितना है, दो है, दो एक्सकेवेटर है, 2.05, ठीक है। अब हमारा लोडर कितना है, तो लोडर आपका 1000 क्यूबिक मीटर एक लोडर को 4.1 डेज लग रहा है, और मेरे पास लोडर भी जो है वो अवेलेबल है। यहाँ पे लोडर आप ले लीजिए, यहाँ पे लोडर मैं मान लेता हूँ, लोडर भी मेरे पास दो है, तो 4.1 डेज आपको लग रहा है एक, एक लोडर है तो, लेकिन अगर मेरे पास दो है तो ऑब्वियसली इसको क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे हम लोग, डिवाइड कर देंगे दो से, तो इसको 2.05 लगेगा। अब एक मेट को 32 दिन लग रहा है इस तरह के Excavation करने को, लेकिन मेरे पास मेट कितना है, चार, तो क्या करेंगे, 32 डिवाइड बाई चार, आठ दिन लेगा। और कूली जो है, एक कूली अगर इस तरह का Excavation कर रहा है, उसका इन्वॉल्वमेंट है, तो 120 दिन उसका कंट्रीब्यूशन हो रहा है। तो इसको क्या करेंगे, इक्वल टू इसको डिवाइड कर देंगे, हमारे पास कूली कितना अवेलेबल है, सिक्स। तो ये पूरा आपका डेज लग रहा है। तो मीन एवरेज निकालेंगे, मीन निकालेंगे तो इसका पहले टोटल करेंगे हम लोग, ऑटो सम करेंगे तो बत्तीस निकल रहा है। तो एवरेज डे इसका अब क्या निकलेगा, तो एवरेज डे अब डिवाइड बाय पूरा ऑटो सम डिवाइड बाय फोर, तो ये आपका आठ दिन लगेगा। अगर दो एक्सकेवेटर दस लेबर मतलब चार मिनट छः कूली और दो लोडर हमारे जो साइट पे अवेलेबल है, अगर इस थ्रू हम लोग काम करते हैं तो हमारा आठ दिन लगेगा। तो आप यहाँ पे हम लोग अगर यहाँ पे फोर्टी डेज ले सकते हैं, लिख सकते हैं फोर्टी डेज, और अपने रिसोर्स अवेलेबल के साथ जो हम लोग काम कर रहे हैं वो एट डेज लग रहा है, एट डेज। तो यहाँ पे आप इसको एट डेज, तो यहाँ मैंने नोट में लिखा है इफ एक्सकेवेटर एक मेट एक coolie will do thousand cubic metre excavation, तो टाइम कितना लगेगा। अगर एक एक्सकेवेटर एक मेट एक कूली और एक लोडर, लोडर छूटा हुआ है लोडर, तो ये सब इन रिसोर्स अवेलेबल है तो चालीस दिन लगेगा। अगर दो एक्सकेवेटर, दो एक्सकेवेटर, दो लोडर, चार मेट छह coolie will do thousand cubic metre excavation, तो टाइम कितना लग रहा है, आठ दिन। तो टाइम निकालने का भी तरीका मैंने बताया। तो एक Rate Analysis मेथड से हम लोग क्लाइंट का जो AOR है उसमें जो coefficient, स्टैंडर्ड आउटपुट coefficient है, उसके थ्रू हम लोग टाइम भी निकाल सकते हैं। हमें दो चीज़ बस चाहिए रहेगा, आउटपुट क्या है और रिसोर्स हमारे पास क्या अवेलेबल है। बाकी दो चीज़ अगर हमारे पास है तो टाइम भी हम लोग निकाल लेंगे। तो ये सारा चीज़ आपका हमारा लगेगा आपको टाइम निकालने में, ठीक है। तो आठ दिन आपका काम चलेगा इस रिसोर्स के साथ, ठीक है। तो आज के सेशन में हमने देखा Earthwork excavation का Rate Analysis कैसे करते हैं, फिर हमने देखा Client Rate Analysis कैसे किया है हुआ है अपने AOR में, वहाँ पे जो स्टैंडर्ड coefficient है वो कहाँ से आया, कैसे आया, वो भी मैंने बताया, और Contractor Rate Analysis करता कैसे वो भी मैंने बताया, और एक Contractor Rate Analysis के डाटा पे टाइम कैलकुलेशन भी कर सकता है जो कि उसके पास रिसोर्स क्या अवेलेबल है साइट पे उसके मेथड से। तो आशा करता हूँ आप सभी लोगों को ये सेशन जरूर समझ में आएगा। ये सेशन समझ में आया होगा, जब तक आप लास्ट, पूरे लास्ट तक सेशन नहीं देखेंगे तब तक समझ में नहीं आएगा, तो इसलिए लास्ट तक पूरा आप अच्छे से शुरू से लेकर लास्ट तक सेशन देखेंगे। और उम्मीद करता हूँ कि अगले बार जो हम लोग नेक्स्ट सेशन करेंगे Rate Analysis का, वो पीसीसी का करेंगे और उसमें और हमारा प्रयास होगा अच्छे कंटेंट देने का, एक लाइव प्रोजेक्ट्स का BOQ लेके आएंगे और उस लाइव प्रोजेक्ट के BOQ से हम लोग AOR के हेल्प से Analysis of Rate करेंगे कि क्लाइंट कैसे कर रहा है और कॉन्ट्रैक्टर कैसे कर रहा है।
उम्मीद करता हूँ ये सेशन आपको ज़रूर पसंद आया होगा। तो एक बार फिर से मैं बताना चाहूँगा कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। बेल आइकन प्रेस करना बहुत ज़रूरी है, तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हम लोग का मनोबल बहुत बढ़ेगा जब इस वीडियो को आप हज़ार से ऊपर लाइक दिलवाएं और शेयर करें, जितना हो सके आप सोशल मीडिया पे शेयर करें ताकि सारे हमारे कम्युनिटी सिविल इंजीनियर सारे लोग फ़ायदा उठा सके। Thank you so much for your patience and your time. Thank you.